हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam 783 पर। आज है 25 अगस्त 2024 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं 25 अगस्त 2024 के डेली Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। और आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं आज के अपने टॉपिक की ओर। कल की वीडियो में हमने जाना था किसे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी आईसीसी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है जय शाह को। अगस्त 2024 में संयुक्त सैन्य अभ्यास उल्ची फ्रीडम शील्ड 2024 किस देश द्वारा प्रारंभ किया गया है? अमेरिका और दक्षिण कोरिया द्वारा। वर्ष 2024 में भारत का पहला संविधान संग्रहालय कहाँ स्थापित किया जाएगा? हरियाणा में। 19वें सीआईआई भारत अफ्रीका व्यापार सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? भारत में। सिनसिनाटी ओपन 2024 में पुरुष और महिला वर्ग का खिताब किसने जीता है? जैनिक सिनर और आर्यना सबालेंका ने। किसने प्रोम ट्रिप्स और जल विद्युत डीपीआर नाम से तीन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म लॉन्च किए हैं? मनोहर लाल खट्टर जी ने। किसे उद्योग एवं आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग में सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? अमरदीप सिंह भाटिया को। किसे नैसकॉम के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? राजेश नाम्बियार को। बासमती चावल निर्यातक जीआरएम ओवरसीज ने किसे बासमती चावल और गेहूं के आटे के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? सही आंसर है सलमान खान को। कौन सा राज्य सबसे अधिक चार्जिंग स्टेशनों के साथ देश में ईवी चार्जिंग में अग्रणी बनकर उभरा है? कर्नाटक। किसे लगातार तीसरी बार इंडिया ट्रैवल अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सही आंसर है राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को। वर्ष 2024 में कहां पर इलेक्ट्रिक वाहन परीक्षण सुविधा की आधारशिला रखी गई है? बेंगलुरु कर्नाटक में। तो अब हम आते हैं आज के अपने प्रश्नों की ओर और, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, अगस्त 2024 में देश में चिकित्सा पेशेवरों की सुरक्षा पर गठित राष्ट्रीय टास्क फोर्स के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए राजीव गौबा को।
कैबिनेट सचिव राजीव गौबा को राष्ट्रीय टास्क फोर्स के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। भारत के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली तीन सदस्यीय पीठ ने देश में चिकित्सा पेशेवरों की सुरक्षा के उपाय सुझाने के लिए राष्ट्रीय टास्क फोर्स के गठन का आदेश दिया था। अब बात करें राष्ट्रीय टास्क फोर्स के सदस्य की, तो चौदह सदस्यीय टास्क फोर्स में सुप्रीम कोर्ट द्वारा सुझाए गए नौ प्रतिष्ठित डॉक्टर शामिल हैं। भारत सरकार के कैबिनेट सचिव की अध्यक्षता वाली टास्क फोर्स में गृह सचिव और स्वास्थ्य सचिव भी शामिल हैं। उनके अलावा राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के अध्यक्ष और राष्ट्रीय परीक्षा बोर्ड के अध्यक्ष भी इसके सदस्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Modi governance triumph reshaping India's path to prosperity नामक पुस्तक किसने लिखी है? सही आंसर है ऑप्शन सी तरुण चुघ ने। भाजपा महासचिव तरुण चुघ की पुस्तक Modi governance triumph reshaping India's path to prosperity का नई दिल्ली में विमोचन किया गया है। पुस्तक के विमोचन के अवसर पर गृह मंत्री अमित शाह और कोयला एवं खान मंत्री जी किशन रेड्डी भी मौजूद थे। यह पुस्तक मोदी सरकार के अंत्योदय मिशन को दिशा देने वाली दूरदर्शी पहलों और सुधारों की गहन खोज प्रस्तुत करती है। नीरज चोपड़ा ने लुसाने डायमंड लीग 2024 में सीजन के सर्वश्रेष्ठ नवासी दशमलव चार नौ मीटर थ्रो के साथ कौन सा स्थान हासिल किया है? सही आंसर है ऑप्शन बी दूसरा स्थान। नीरज चोपड़ा ने लुसाने डायमंड लीग में सीजन का सर्वश्रेष्ठ नवासी दशमलव चार नौ मीटर थ्रो किया है, जिससे एडरसन पीटर्स के बाद दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है। शीर्ष तीन खिलाड़ियों की बात करें तो पहले स्थान पर हैं एडरसन पीटर्स, दूसरे स्थान पर नीरज चोपड़ा और तीसरे स्थान पर हैं जूलियन वेबर। दक्षिण भारतीय आदिवासी ज्ञान केंद्र कानू का शुभारंभ किस राज्य में किया जाएगा? सही आंसर है ऑप्शन बी हरियाणा में। दक्षिण भारतीय आदिवासी ज्ञान केंद्र कानू कर्नाटक के बी आर हिल्स स्थित जनजातीय स्वास्थ्य संसाधन केंद्र में लॉन्च किया जाएगा और इसका उद्देश्य दक्षिण भारतीय आदिवासी अतीत, वर्तमान और संस्कृति पर पहला ज्ञान केंद्र बनाना है। कर्नाटक की स्थापना 1 नवंबर 1956 को हुई थी। राजधानी बेंगलुरु है। मुख्यमंत्री हैं सिद्धारमैया और राज्यपाल हैं थावरचंद गहलोत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगस्त 2024 में भारत और किस देश ने स्वच्छ नदियों पर एक स्मार्ट प्रयोगशाला शुरू की है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी डेनमार्क।
भारत और डेनमार्क के बीच पर्यावरण रणनीति साझेदारी ने जल शक्ति मंत्रालय से 16.8 करोड़ रुपए की शुरुआती फंडिंग और डेनमार्क से 5 करोड़ रुपए की अतिरिक्त फंडिंग के साथ स्वच्छ नदियों पर एक स्मार्ट प्रयोगशाला शुरू की है। इस सहयोग का उद्देश्य दो से तीन साल की अवधि में उन्नत तकनीकों और एक व्यापक नदी प्रबंधन योजना का उपयोग करके वरुणा नदी को पुनर्जीवित करना है। डेनमार्क की राय डेनमार्क जो देश है वो यूरोप महाद्वीप में स्थित है। राजधानी है वहाँ की कोपेनहेगन, मुद्रा है डेनिश क्रोना और प्रधानमंत्री हैं मेटे फ्रेडरिकसेन। कौन राष्ट्रीय कार रेसिंग चैंपियनशिप जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं? सही आंसर है option B Diana Pundole. Diana Pundole राष्ट्रीय कार रेसिंग चैंपियनशिप जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं। उन्होंने MRF Indian national car racing championship 2024 में सैलून श्रेणी का खिताब जीता है और यह प्रतियोगिता चेन्नई में आयोजित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगस्त 2024 में भारत का पहला ऐसा हवाई अड्डा कौन सा बन गया है जिसने प्रतिष्ठित नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन का दर्जा हासिल किया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। दिल्ली का इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भारत का पहला ऐसा हवाई अड्डा बन गया है जिसने प्रतिष्ठित नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन का दर्जा हासिल किया है, जो देश के विमानन उद्योग में एक महत्वपूर्ण उपलब्धि है। आईजीआईए ने अपने द्वारा उत्पादित कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन की मात्रा को विभिन्न पर्यावरणीय पहलों के माध्यम से ऑफसेट की गई मात्रा के साथ सफलतापूर्वक संतुलित किया है। भारतीय पहलवान रौनक दहिया ने जॉर्डन में आयोजित अंडर सेवनटीन विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में पुरुषों की ग्रीको रोमन 110 किलोग्राम स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? सही आंसर है ऑप्शन बी कांस्य पदक। भारतीय पहलवान रौनक दहिया ने जॉर्डन में अंडर सेवनटीन विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में पुरुषों की ग्रीको रोमन 110 किलोग्राम में स्पर्धा में कांस्य पदक जीता है। रौनक दहिया ने निर्णायक पदक मुकाबले में तुर्की के पहलवान इमरुल्लाह कैप्टन को छः एक से हराया है और इसके अलावा साईनाथ पारदी ने भी ग्रीको रोमन के इक्यावन किलोग्राम वर्ग में कांस्य पदक हासिल किया है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स ने किस देश से परिचालन को निलंबित करने की घोषणा की है? सही आंसर है option B Brazil. Social media platform X ने ब्राज़ील में अपने परिचालन को बंद करने की घोषणा की है। ब्राज़ील के सुप्रीम कोर्ट ने न्यायाधीश अलेक्जेंडर डी मोरेस ने ब्राज़ील में उनके कानूनी प्रतिनिधि को आदेश का पालन नहीं करने पर गिरफ्तार करने की धमकी दी है।
अगस्त 2024 में किस देश ने अनिवार्य सैन्य सेवा लागू करने की घोषणा की है? सही आंसर है ऑप्शन ए क्रोएशिया। क्रोएशिया के रक्षा मंत्री ने कहा है कि सरकार 1 जनवरी 2025 से दो महीने की अनिवार्य सैन्य सेवा फिर से शुरू करेगी। यह घोषणा देश के रक्षा मंत्री इवान अनुसिक ने की है। क्रोएशिया ने यह कदम रूसी आक्रामकता के खिलाफ जापान और यूरोप में तनाव के बीच उठाया है। पहले भी क्रोएशिया में अनिवार्य सैन्य सेवा का प्रस्ताव था और वर्ष 2008 में इसे निलंबित कर दिया गया था। क्रोएशिया जो है वो यूरोप महाद्वीप में स्थित है। राजधानी है जाग्रेब, मुद्रा है यूरो और प्रधानमंत्री हैं आंद्रेज प्लेनकोविच। भारत सरकार ने ग्रीन अमोनिया निर्यात के लिए पहला समझौता किस देश के साथ किया है? सही आंसर है ऑप्शन बी जापान के साथ। केंद्रीय नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री श्री प्रहलाद जोशी ने भारत से जापान को ग्रीन अमोनिया के निर्यात के लिए पहले समझौते पर हस्ताक्षर समारोह की अध्यक्षता की है। ग्रीन अमोनिया का उपयोग जापान में थर्मल पावर प्लांट में कोयले के विकल्प के रूप में किया जाएगा और नवीकरणीय ऊर्जा के इस्तेमाल से पानी को विभाजित कर उत्पादित हाइड्रोजन और हवा से अलग कर किए गए नाइट्रोजन को मिलाकर हरित अमोनिया बनाई जाती है। जापान की अगर हम बात करें तो ये एशिया महाद्वीप में स्थित है। राजधानी वहाँ की टोक्यो, मुद्रा है येन और प्रधानमंत्री हैं फुमियो किशिदा। ऑनलाइन समन और वारंट जारी करने के नियमों को अधिसूचित करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? सही आंसर है ऑप्शन बी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य है जिसने ऑनलाइन समन और वारंट जारी करने के नियमों को अधिसूचित किया है। मध्य प्रदेश सरकार ने गजट नोटिफिकेशन जारी करके व्हाट्सएप, ईमेल या टेक्स्ट मैसेज के जरिए समन और वारंट भेजने की अनुमति दी है। इस पहल का मकसद न्यायिक प्रक्रियाओं में तेजी लाना, कानूनी कामकाज को मजबूत करना और न्यायिक व्यवस्था की दक्षता बढ़ाना है। अब हम बात करें स्टैटिक जीके की, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? सही आंसर है दादा भाई नौरोजी। भारत की पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? सुकुमार सेन। किस त्योहार की उत्पत्ति तिब्बती नववर्ष से हुई है और यह लद्दाख में हर साल कटाई के मौसम के अंत में मनाया जाता है? लोसार उत्सव। सभा और और दो प्रकार की ग्राम सभाओं का उल्लेख किस राजवंश में किया गया है? चोल में। शास्त्रीय भारतीय संगीत पर फारसी में सर्वाधिक पुस्तकें किसके शासनकाल में लिखी गई थीं? औरंगजेब के शासनकाल में। स्वतंत्र भारत की लोकसभा का पहला सत्र कब आयोजित हुआ था? तेरह मई उन्नीस सौ बावन में।
कंबाला उत्सव किस राज्य में कृषक समुदायों द्वारा आयोजित किया जाता है? कर्नाटक में। किसने महात्मा गांधी के साथ पूना समझौते पर हस्ताक्षर किए थे? डॉक्टर भीमराव अंबेड अंबेडकर जी के साथ। जामदा लोक नृत्य किस भारतीय राज्य से संबंधित है? झारखंड से। भारत के उपराष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलाता है? राष्ट्रपति। कल की वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि किसे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है, और इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन बी जय शाह। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, Modi governance triumph reshaping India's path to prosperity नामक पुस्तक किसने लिखी है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर करना, और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।